गाएं के पेट में सिर्फ इसलिए चा को घोप दिया क्योंकि उसने उसके दुकान पर रखा पपीता खा लिया था आसपास के लोगों ने मीडिया को बताए कि गाएं के पपीता खाने से बशीर गुसे से भर गया और इस गुसे में वो अंदर गया और चाकू लेकर आया और फिर गाएं का पेट फारकवे पपीता निकाल लिया और वापस अपनी दुकान पर जाकर बैड गया गाए का बहता खून देखकर आसपास के लोग उसे इलाज के लिए स्पताल ले गए जहां उसका इलाज चल रहा है गाए के मालक के तरफ से बशीर मुझावर के खिलाफ ठाने में तहरीर दी गई है जिस पर एक्शन लेते हुए पुलिस ने बशीर को गिरफतार कर कोर्ट में पेश किया अदालत ने पूरे मामले की सुनवाई के बाद आरोपी को नयाई किरासत में भेज दिया है बशीर की इस कर्टू से सभी हैरान है और फल विकेरता की आड में उसके निर्दई और बेरहम कसाई होने की बाते बोल रहे है वहीं गाई के हालत अभी भी गंबीर बनी हुई और डॉक्टरों के इनने बताया कि उसका दर्द कम करने के लिए उसे इंजक्शन दिये जा रहे है गाईस के जानवर के साब बशीर ने सही किया गलत किया हमें कमेंड बोक्स में जरूर बताये वीडियो को लाइक करे शेयर करे और हमाय चैनल को सब्सक्राइब करने ना भूले